हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि अच्छे होंगे, बहुत अच्छे होंगे। और आज मेरा आइडिया है, टिप्स है, जो है ना घर और किचन से रिलेटिव टिप्स है, जो देखिए बहुत ही कमाल का टिप्स है, useful tips है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज का मेरा पहला टिप्स है दोस्तों धागा को लेकर। जैसा कि हम लोग धागा रखते हैं सिलाई करने के लिए, कुछ भी सिलना होता है तो तो क्या है ना कि ऐसे ही अगर कहीं रख देते हैं तो देखिए इस तरीके से हमारे धागा उलझ जाते हैं एक में। और जब भी हमें सिलाई करना होता है तो उस अगर अच्छे से सरिया के भी रखते हैं तो उस धागा का जो धागा होता है ये वह ना, ये जो धागा सुई में समाने वाला, वो हमें धागा जो जल्दी मिलता नहीं है। तो इसके लिए आज हम बहुत ही एक useful tips बताने वाले हैं कि धागा के जो ऊपरे हिस्से वाला कूट जो होता है इसको इस तरीके से काट दीजिए। और काटने के बाद क्या करना है कि जब हमारे धागा धागे का जो हिस्सा होता है पहला वाला, वो हमें मिलता नहीं है जल्दी, तो इसको इस तरीके से फंसा के रख दीजिए ताकि हमें जब भी सिलना हो तो जल्दी से हमें मिल जाए। ये देखिए इस तरीके से लगा के रखिए, जब भी हमें धागा में सुई करना हो तो मिल जाए। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो नेक्स्ट टिप है दोस्तों हमारा इस तरीके से का छोटे छोटे से डब्बा को लेकर, ग्लास को लेकर, जैसा कि इस तरीके का हमें कंटेनर को धोना होता है तो इसमें हाथ नहीं घुस पाते हैं और अच्छे से धो नहीं पाते हैं। इसके लिए हम एक बहुत ही बढ़िया सा टूल बता बनाने वाले हैं। यहाँ पे एक कांटा वाला चम्मच लेकर और स्क्रबर लेके इस तरीके से एक टूल बना लीजिए और देखिए कितना बढ़िया सा टूल बनकर हमारा तैयार हो गया। छोटा छोटा सा कंटेनर, छोटा छोटा सा मुंह वाला कंटेनर, कैसे भी कंटेनर हो उसको बढ़िया से आप लोग इस तरीके से धो सकते हैं, मांज सकते हैं, है ना दोस्तों, कमाल का टिप्स। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो नेक्स्ट टिप हमारा है इस तरीके का मसाला का पैकेट हो या सेवैया का पैकेट हो, कुछ भी हो, जैसा कि हमारे घर में आते हैं तो हम तो सारा एक दिन में नहीं डाल देते हैं तो रहता है, तो क्या है ना कि ख़राब होने का डर होता है अगर कुछ दिन रह जाते हैं तो। तो इसको हम क्यों ना अच्छा से संभाल के रखें ताकि मेरा मसाला अच्छा रहे। तो यहाँ पे एक हम अगरबत्ती ले लिए हैं, अगरबत्ती के सहारे इस तरीके से इसको पैक करके रखिए। ये देखिए बहुत ही useful tips है, कमाल का टिप्स है और कोई खर्चा नहीं है दोस्तों, क्योंकि हमारे घर में तो अगरबत्ती पूजा पाठ के करने के लिए होते ही हैं। तो इस तरीके से हम कोई भी पैकेट हमारा खुला रहता है तो हम इसको देखिए इस तरीके से दागते जाइए और हाथों से चापते जाइए, बहुत ही परफेक्ट बंद हो जाता है और बहुत ही अच्छा रहता है। हमारा मसाला कितना भी दिन रहेगा तो ख़राब नहीं होगा। तो बताइएगा दोस्तों कि कैसा लगा टिप्स। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो नेक्स्ट टिप हमारा है फ्रिज को लेकर, फ्रीजर को लेकर। तो हाँ दोस्तों, फ्रिज में फ्रीजर में कैंची रखना क्यों ज़रूरी है? तो देखिए जो हम हमारे क्या है ना कि फ्रीजर में जब ये छोटा सा होल है जो इसमें बहुत ही कचरा वगैरह बैठ जाता है तो पानी नीचे गिर के फर्श पे गिरने लगता है फ्रिज में से। तो इसको हम कैसे साफ़ करें, इसके लिए हम छोटा सा जगह है तो हाथ भी नहीं घुस पाता है अच्छे से। तो यहाँ पे हम कैंची की मदद से, छोटे से कैंची की मदद से इसमें से अगर कचरा वगैरह फंसा हो जो कि पानी मेरा बाहर आ रहा हो तो इसको हम निकालेंगे। ये देखिए दोस्तों, कचरा तो हो ही जाता है क्योंकि हमें कोई चीज़ का साफ़ सफाई करना ज़रूरी है। देखिए थोड़ा थोड़ा सा कचरा हो गया है, इसी से पानी जो है ना फ्रिज में से बह के नीचे आ जा रहा है, नहीं तो बाहर चल जाता, प्लेट में लग जाता। तो दोस्तों ये छोटे छोटे से चीज़ों का हमें ध्यान रखना ही चाहिए, है ना। देखिए इसको हम अच्छे से इसको कैंची से साफ़ कर दिया और छोटा सा जगह है तो यहाँ पे हमारा अच्छा से हाथ नहीं घुस पाता है, तो ये कैंची की मदद से इसको साफ़ कर लीजिए। साफ़ करने में कोई दिक्कत नहीं है। छोटी सी कैंची की मदद से हम बहुत सारे काम अपना पूरा कर सकते हैं, क्योंकि हमारा कैंची है ना, कैंची हमारा एक इतना बढ़िया औजार है दोस्तों कि हमारा हर काम सफल करता है। और यहाँ पे हम पानी डालकर देखिए, देख रहे हैं तो पानी मेरा अच्छा से अब जा रहा है वहाँ बाहर। तो ये देखिए यहाँ पे है क्या है डोर को लेकर, तो डोर हमारा है क्या है कि क्या है ना कि ये लॉक है। कभी कभार क्या है कि अगर गलती से बंद हो गया, लॉक हो, हो गया और चाबी हम कहीं दूसरे जगह रख दिए, चाबी नहीं जल्दी में मिलता है, तो ये चाबी की मदद हम कैंची से ले सकते हैं खोलने के लिए। यहाँ पे तो यहाँ पे कैंची ले लेते हैं, छोटा सा कैंची। और कैंची से इस तरीके से हम अगर हमारा फ्रिज लॉक हो गया है तो इस तरीके से खोल सकते हैं। तो ये कैंची से हम बहुत सारे काम अपने कर सकते हैं दोस्तों। कैंची हमारा बहुत ही इम्पोर्टेंट हिस्सा है। तो इस तरीके से देखिए हम कैंची से खोल लिए हैं फ्रिज को, है ना दोस्तों। बहुत ही कमाल का टिप्स है, बहुत ही useful tips है, आजमाया हुआ टिप्स है। यहाँ पे देखिए कोई झंझट नहीं करना है, इस, इस कैंची को डालिए और इस तरीके से घुमा दीजिए, मेरा फ्रिज ओपन हो जाएगा, खुल जाएगा। तो है ना दोस्तों कमाल का टिप्स। तो बताइएगा कि कैसा लगा टिप्स। I hope कि पसंद आया हो। पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, लाइक करके शेयर सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा, ताकि दोस्तों हम इसी तरह आप लोगों के बीच वीडियो लाते रहें। तो दोस्तों ये तो हमारी थी छोटी छोटी सी टिप्स जो है घर और किचन को ऑर्गेनाइज करके और संभाल के है ना रख सकती है और अपने हिसाब से काम कर सकते हैं। तो वीडियो आज का पसंद आया तो लाइक शेयर ज़रूर।